नमस्कार बहुत स्वागते आप सभी काप देखरें स्पेशल रेपोर्ट आपके साथ मैं हूं मम्ता अतिवारी कॉलकाता रेप एंड मजर केस की गुत्ती सुलजनी की जगा और उलजती दिख रही है 15 दिनों बाद भी देश की सबसे तेश तर्रा जांच एजनसी CBI ठोज सबूतों के लिए हाथ पैर मारती दिख रही है CBI को अब कुल साथ लोगों को जूट पकड़ने वाली मशीन के सामने बैठा रही है जिनसे इनके बयानों में जो विरोदभास है वो क्लियर हो सके हालकि इसमें भी आज आरोपी संजर रॉय का टेस्ट कल के लिए चाल दिया गया देश सवाल पूछ रहा है कि कौलकता फाइल्स की क्लोजर रेपोर्ट आखिर कब आईगी ये रेपोर्ट देखे दिवारों और बंद दरवाजों के पीछे वो चीखती रही रहम की भीख मांगती रही आखरी सांसों तक लड़ती रही जबकि ना उसने कम कपड़े पहने थे ना वो आधी राग घर से निकली थी ना सुनसान स्राक पर थी उसकी तो घरदन में जान बचाने वाला आला था थिर्वी उसे नोचा गया खसोटा गया असमत लूटी गई मौद के मुह में जोग दिया गया हैवानियत की सन्न कर देने वाली कहानी यह दगोलकाता फाइल्स देश उबल रहा है देश सवाल पूछ रहा है देश इनसाफ मांग रहा है डॉक्टर बीटिया का बलातकारी कौर डॉक्टर बीटिया का का गातिल कौर डॉक्टर बिटिया के रूप को कब मिलेगा सुकूद किसी के पास जवाब नहीं है किसी के पास आठ और नौ अगस्त के तरमियानी रात का हिसाब नहीं है क्या हुआ? कैसे हुआ? कब हुआ? क्यो हुआ? किस ने किया? कौन-कौन शामील? देश की सबसे बड़ी जाच एजेंसी सेंटर बियूर ओफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीवी आई परत दर परत तलाश कर रही है केस का रेशा रेशा खंधाल रही है लेकिन सवाल अब भी अनसुलजे है पंदरह दिन बाद कितने मिले सबूट? कितने मिले गवाह? कितने दूर रह गए हैं कानून के हाथ? डॉक्टर बिटिया को कब मिलेगा इनसाफ? निउस एजिन इंडिया की सबसे बड़ी परतार तक पुलकाता फाइल्स पुलकाता केस की डिजेल दिखाने से पहले बिटिया के पिता ने क्या कहा सुनी करें गए कि आप बड़ी परता हैं कोई दूरक्रत ना घर जाए तो मकोपर जमीदरी पड़ेगा लेकिन उस लोग अभी तक इसके बारे में आज इतना दिन में कोई फोन से भी बत नहीं जब उनका शब मिलता आपको कितने बजे फोन आया और किसने फोन किया था 12 बज़ के 33 पाना मिनिट पर फोन आया और उसका बाद हमने किया उसके बाद उसने उधर से भी फीर एक बर खुना है उनसे बोला मैं एसिस्टेंस पर बोल रहा हूँ आपका लिड़की लगता है सुिसेज कर दी सीबियाई आज साथ किरदारों का पोलिग्राप टेस्ट करा रही है दिल्ली से एक विशेश टीम आकर ये पोलिग्राप टेस्ट को कर रही है जिसमें संजे रॉय इसके लावा पूर्स प्रिंसपल संदीब गोश दो टेनी डॉक्टर एक इंटर्न और दो अनिस्टाप शामि से वो कौन से और कितने किरदार हैं जिन पर सीबी आई अपनी जाच फोकस कर रही है नंबर वद आरोपी संजे रॉय जिसे 14 दिनों के लिए जेल भेजा जा चुका है नंबर दो आरजिकर का बुरू प्रिंसिपल डॉक्टर संदीब गोश नंबर ती फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर अरका नंबर चार फॉस्ट इयर बीजी डॉक्टर सौमीत्र नंबर पांच हाउस स्टाफ गोलाव नंबर छे एक इंटर्न सुपदीब नंबर साथ अस्पताल का एक और स्टाफ इन सब को पॉलिग्राफिटेस्ट से गुजरना होगा डॉक्टर रेप एंड मडर केस की कड़िया बहुत उलची हुई हैं CBI का मानना है कि जो भी बयान उसने अब तक दर्च किये हैं उसमें कई बयान ऐसे हैं जिनमें विरोधा भास है CBI ने सुप्रेम कोर्ट में इस बात को लेकर यहां तक दावा किया कि कोलकाता पुलिस ने क्राइम सीन को सुरक्षित नहीं रखा बड़ा सवाल ये भी है कि CBI ने जिस क्राइम सीन के CFSL के एक्सपर्ट के जरिये चाच करवाई क्या CFSL के एक्सपर्ट छुपे हुए सबूत नहीं तलाश कर पा रहे पुर्व प्रिंस्पल संदीप खोश्ट से लगतार पूछ ताच करने के बाद पॉलिग्राफिय में जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो इसी से संबद दी थे आपको वार्दाद की खबर किस ने दी? सेमिनार हॉल के पास मरम्मत क्यों कराया? आपने पुलिस को सूचना तदकाल क्यों नहीं दी? पहला जो सबसे पहले मैंने पकड़ा था वो स्टूडेंट लोग को फेल करवाते थे फेल करा करके उनसे पैसे अच्छे खासे रकम असूलते थे और जो उनके बात नहीं सुनते थे कुछ उसमें स्टूडेंट थे जो ये पैसा को कलिक करते थे फिर उन्हीं जूनियर स्टूडेंट को वो शराप पिलाते थे उनको पैसे का लालच लट लगाते थे इसके लावा बहुत सारा बेयाईनी काम जैसे बॉडी का लेके तसकरी करना जैसे बायमेडिकल विस्ट का मैंने बताया था इसको भी मैंने एक्स्पोज किया था संदीब घोष क्या चिपा रहे हैं क्या बता रहे हैं उमीद है कि पॉलिग्राफी टेस्स से दूद का दूद पानी का पानी हो पाएगा लेकिन उस रात क्या हुआ था इस गुद्धी को समझने के लिए सबसे पहले सिक्वेंस समझना होगा सुत्रों के मुताबिक 8-9 अगस्त की रात वारतात की टाइम लाइन इस तरह से है पीडिता और दो फस्ट येर के छात्र अरका और स्वमित्र ने 12 बजे रात को साथ में डिनर किया इसके बाद वो समिनार रूम में गए जहां वो डेर से 2 बजे तक रहे और नीरत चोपड़ा का जैवलीन फाइनल देखा समिनार रूम के सामने स्लिप रूम है जहां डॉक्टर आराम करते ही अलका और स्वमित्र स्लिप रूम में गए जबकि पीडिता समिनार रूम में आराम करने लगी गुलाम ने पौने 3 बजे तीसरी मंजिल पर जाने की बात कही जब कि सुधीप ने कहा कि वो इंटर्न रूम में था तीनों कमरे समिनार हॉल स्लिप रूम और इंटर्न रूम तीसरी मंजिल पर एक दूसरे के बात है इसलिए सवाल उठ रहे हैं कि चार डॉक्टरों में से क्या किसी एक ने भी समिनार हॉल में उस रात क्या हुआ ये जान पाए से बी आई चार डॉक्टरों और दो स्टाफ से यही समझनी की कोशिश कर रही है इसलिए जूट पकड़ने वाली मशिन का इस्तेमाल कर रही है इन लोगों से जो सवाल पूछे जा रहे हैं उसकी लिस्ट भी देख लीचे खाना खाने के बाद आप कहां गए? क्या आपने बिडिता की चीख सुनी? बारदाद का पता चलने पर आपने क्या किया? सवाल है कि बिडिता को आखरी बार जिन्दा देखने वाले चार डॉक्टरों के पॉलिग्राफ टेस्ट से सीवी आई को क्या हासिल हो सकता है? और उससे भी बड़ा सवाल है कि सीवी आई के सामने ऐसी कौन सी चुनोती आ गई है जिसके चलते उसे एक दो नहीं बलकि साथ दोगों के पॉलिग्राफ टेस्ट कराने की जरुरत पड़ गई इस वारदात के अगले दिन कोलकता पुलिस ने संजे रॉय को गिरपतार किया था कोलकता पुलिस संजे रॉय की गिरपतारी के बाद इस मामले को जितना ओपन एंड शेट मान रही थी सीवी आई को ऐसा नहीं लगता है कोलकता पुलिस की नजर में मुख्यारोपी संजे रौय है लेकिन सीबी आई असली कातिर तक पहुचने के लिए साथ किरदारों का पॉलिग्राप टेस्ट करा रही है बता दे कि कोलकता पुलिस ने सेमिनर हौल में मिले एक ब्लूटूथ के जरीए अगले दिन संजे रौय को गिरपतार किया था असल में CBI के सामने सबसे बड़ी चुनोती ये है कि CBI उन्ही सबूतों पर जाज करने के लिए मजबूर है जो कलकता पुलिस से CBI को मिले है जैसे कलकता पुलिस दौरा लिया गया पिडिता का DNA सैंपल CBI के एंट्री से पहरे बिडिता के बॉड़ी का पोस्ट माटम हुआ और बाद में अंतिम संस्कार भी कर दिया गया इस वज़े से अब दोबारा सैंपल नहीं लिया जा सकता CBI के पास ना बॉड़ी है नहीं स्पार्ट पर मौजूद पूरे साक्ष मौका ये वारदाद पर एक से जादा लोगों के फुट्प्रिंट्स भी जांच में अर्चन पैदा कर रहे हैं जाहिर है टेक्निकल सबूत जुटाने में भी CBI को दिक्कते आ रही है मतलब सवाल खुम फिर कर वही पहुच जाता है कि क्या आरोपी संजे राही कातिल है या कातिल कोई और है क्या कतल एक से जादा लोगों ने मिलकर किया या कतल संजे राए ने किया और सबूत किसी और ने मिठाए क्या कोलकाता पुलिस के थियोरी CBI के गले नहीं उतर रही CBI की टीम ने मोकाई वारदात का कई बार मुआयना किया यहां तक कि मोकाई वारदात की 3D में पिम्भी की गई ताकि कोई सबूत CBI के हाथ लग पाए CBI सेमिनर हौल में छुपे अधरश सबूतों को जुटाने की भी कोशिश कर रही है पॉलिग्राफ टेस्ट के डिटेल आपको भी जरूर जानी चाहिए क्योंकि जूट पकड़ने वाली यह मशीन आखिर कितना जूट पकड़ पाती है और कैसे पकड़ती है सबसे पहले जानी की क्या होता है पॉलिग्राफ टेस्ट पॉलिग्राफ एक मशीन है जिसमें व्यक्ति से अटेज किये गए सेंसर से मिलने वाले सिगनल को एक मुविंग पेपर पर रिकॉर्ड किया जाता है इसमें व्यक्ति के शरीर पर 6 सेंसस अटाइच किये जाते ही अब जानिये की क्यों करवाया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट जब आरोपी या संदिग्द पूछ ताच में कुछ छिपाने की कोशिश करता है या अपना बयान बार बार बदल देता है किसका लिया जाता है पॉलिग्राफी टेस्ट अदालत की परमेशन और संदिग्द की सहमती से जाज एजेंसी कर सकती है टेस्ट कैसे काम करता है पॉलिग्राफी मशीन इन्हें रिकॉर्ड करता है सांस लेने की गती, व्यक्ति का पल्स, व्यक्ति का ब्लड प्रेशर, व्यक्ति का पसीना, हाथ पैर का मुवमेंट कॉलकाता के सिसले भी उलच गया है कि जिस आरोपि संजे रॉय को कलकता पुलिस ने ग्रिफतार किया उसका कहना है कि वो निर्दोश है उसे भसाया जा रहा है, संजे रॉय की ओकिल का कहना है कि वो पॉलिग्राफिटेस्ट के लिए इसलिए तैयार हुआ क्योंकि सच सामने आ सके लेकि सवाल है कि क्या संजे सच बोल रहा है, संजे के दोस्त ने उसके वेवहार को लेकर जुकाहा उसे बहुत ध्यान से सुनने की जरूरत है अब बारे बारे बहुत कहानिया चल रही है कि यह रेड लाइट एरिया बहुत जाता था यहां का और यह गंदी-गंदी वीडियो देखता था यह हो सकता है पत्नी जो थी एक से ज़्यादा पत्नी थी उसकी बताते हैं हहां पर कोलकता केस की जाज कहीं उलच कर दम न तोड़ दे इसलिए सीबी आई कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाती है सीबी आई हर एक उस तकनीक का इस्तमाल कर रही है ताकि इस मर्डर मिश्ट्री से परदा उठाय जाए लेकिन इस तरह से इस घटना और इस वारदात ने कोलकता ही नहीं बलकि पूरे देश में आक्रोश की लहर दोड़ा दिये और हर तरफ दरिंदे के लिए फासी और बेटियों के लिए इंसाब की मांग की जारी है सियालदा कोट, कलकता हाई कोट, सुप्रीम कोट जिसने सुदा संग्यान लिया सब की नजरे सीबी आई जाच पर टिकी हैं सीबी आई कोट में ये क्लियर कर चुकी है कि साच्छों के साथ छेड़ चाड़ किया गया लहाजा अब सवाल है कि क्या कोलकाता केस का सच देश के सामने आ पाएगा या लंबी जाच तारीख पर तारीख वाले फैसले में उलच कर कुछ भी मुकंबल पता नहीं चल पाएगा क्योंकि इनसाफ में धेरी का एक मतलब ये भी होता है इनसाफ का नहीं मिलना जब पूरी गुनिया को ये लग रहा है कि इरान इस्राइल पर बड़ा हमले करना जा रहा है तो ऐसी जंगी माहौल में इरान को पचारते हुए हूती ने लाल सागर में फ़फनाख हमला किया है हूती के इस हमले ने इस्राइल और अमेरिका के फोश उड़ा दिये है हूती ने साफ कह दिया है कि इस्राइल और अमेरिका को हानिया की हत्या और गाजा में चल रहे नर्स हांगर की कीमत चुकानी पड़ेगी तेल टैंकर में धमांका हूती का खूनी हमला अगर इस्राइल और अमेरिका हूती लड़ाकों को अनाड़ी और कम खतरनाक समझते हैं तो जरा लाल सागर का ये वीडियो देख लीजिए हूती ने ऐसा धमांका किया है कि इस्राइल अमेरिका और ग्रीस के होश उड़ गए है हूतीयों के इस हमले की हम आपको पूरी डिटेल बताएंगे लेकिन पहले ये जान लीजिए हूती ने इसी वक्त हमला आखिर क्यों किया है इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं जिस वक्त इसराइली सेना गाजा पट्टी, खान यूनस और रफा में चुन चुन कर हमास के लड़ाकों को मार रही थी उसी वक्त हेजबुल्ला उत्तरी इसराइल पर लेबनान की तरफ से भीशन हमले कर रहा था जिस वक्त इसराइल हेजबुल्ला के 40 ठिकानों पर हमला करके उसके आधे से जादा टॉप कमांडर्स को मार रहा था ठीक उसी वक्त लाल सागर में यमन के हूथी विद्रोही नौसेना मिसाइलों से अमेरिका और इसराइल के लड़ाकों युद्वूत पर भीशन हमला कर रहे थे मिडल इस्ट और बश्चिमेशिया में इस वक्त इसराइल अमेरिका की शेह पर कोहराम मचाय हुए है लेकिन ये भी सच है कि ना तो हमास ना ही हिजबुल्ला और ना ही हूथी के लड़ाके हमला करने से चूक रहे हैं और इसके पीछे की सबसे भड़ी वज़े है इरान जो इसराइल के वजूद को खतम करने पर आमादा है हूथी पिछले दस महिने से लाल सागर में इसराइल, अमेरिका, ग्रीस और पश्चिमी देशों को निशाना बना चुके है हूथी ने भोड़ा तेड़ लाख मिट्रिक डन का बम हम आपको दिखाते हैं हूथी ने कैसे ग्रीस के तेल टैंकर को धमाके में उड़ाया हूथी विद्रोहियों ने उस पर ड्रोन और मेसाइलों से ताबर तोड़ हमला कर दिया खबरों में दावा किया गया कि जिस वक्त तेल टैंकर में हमले के बाद बारूदी धमाका हुआ उस वक्त तेल टैंकर में कच्चा तेल लबा लब भरा हुआ था ग्रीस के तेल टैंकर में धमाका होते ही आग की लफटें आस्मान चुने लगी हूथी के इस हमले के बारे में और क्या जानकारी मिली है जरा उसे भी जान लीजिए खबरों के मताबिक ग्रीस के तेल टैंकर पर हूथी ने किस तारीख को हमला किया था इसकी पुष्टी ग्रीस की तरफ से नहीं की गई है लेकिन हूथी लड़ाकों ने दावा किया है कि लाल सागर में तेल टैंकर पर हुए हमले का एक वीडियो 22 अगस्त को फिल्म आया गया जबकि इस वीडियो को शुकरवार यानि 24 अगस्त को हूथी की तरफ से जारी किया गया युनाइटिड किंडम मैरिटाइम ट्रेट ओपरेशन्स के मताबिक लाल सागर में ग्रीक ध्वजवाले तेल टैंकर पर तीन बार आग लगी थी जिसके बाद भयानक धमाका हुआ युरोपिय संग की एजेंसियों के तरफ से यहां तक दावा किया गया कि जिस तेल टैंकर में जोरदार धमाका हुआ है उसमें तेल लाख मिट्रिक टन कच्चा तेल भरा है जो अब लाल सागर में बहुत बड़ा खत्रा बन चुका है तेल टैंकर पुरी तरह से तबाह हो चुका है जबकि एक यूरोपिय युद्धपोत ने तेल टैंकर में मवजूद चालक दल के 25 लोगों को बचा लिया वही हूथी कमांडर ने दावा किया कि हूथी इस तरह के और भी भीशन हमले लाल सागर में करता रहेगा नफदत लगुआत नमसलशत लिमनीया अमलियत तैन असकरियत तैन फिल बحर लखमरी खलीज अदन हम आपको हुथी से जुड़े चार वीडियो दिखा रहे है और ये समझाने की कोशिश कर रहे है कि यमन के हूथी लड़ाके आखिर क्यों इसराइल और अमेरिका के खून के प्यासे हो चुके है पहले वीडियो को ज़रा गवर से दीखिए जहां हमास चीफ खानिया की तस्वीरों को लेकर हूथी लड़ाके और हानिया समर्थक जबरदस्ट प्रदर्शन कर रहे है यमन में हुए इस प्रदर्शन में हजारों हूथी शामिल हुए हाथों में हमास चीफ खानिया और हिजबुल्ला के नमबर दो रहे कमांडर फुआद शुकर की तस्वीरे लेकर इसराइल से बदला लेने की खस्में खा रहे हैं और अब आप दूसरी तस्वीर भी देखिए इसमें हुथी लड़ाके गाजा में फिलस्तिनियों की मौतों को लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं हजारों की तादाद में हुथी एके 47 जैसे हजारों राइफलें और गंस लेकर प्रदर्शन करते लिखाई दे रहे हैं और अब तक गाजा युद्ध में मारे गए चालीस हजार से जादा फिलिस्तिनियों को लेकर के यहां भयंकर घुसा है यमन की राजधानी सना में हुए इस प्रदेशन में हुथियों ने हत्यारों के साथ जबरतस प्रदेशन किया हुथियों से जुड़ी तीसरी तस्वीर ने तो इसराइल के साथ साथ अमेरिका के भी होश उड़ा दिये हैं इस तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि हुथियों अमेरिका के सबसे खतरनाफ MQ-9 ड्रोन के मल में पर खड़े हैं हुथि लड़ाकों का दावा है कि उन्होंने अब तक अमेरिका के चार MQ-9 ड्रोन को मिसाईल हमला करके गिरा दिया है हुथियों के दावे के बाद से इसराइल तक घबरा गया है यमन की राजधानी सना में शुकरवार यानि 23 अगस्ट को हुथियों ने ऐसा जबरदस्ट प्रदर्शन किया है जिसने इरान तक को हैरान कर दिया पानी में फील चेयर पर बैठा हुथि लड़ाका तक इसराइल और अमेरिका से घाजा और हानिया की हत्या का बदला लेने की गस्मे का रहा है इरान के विदेश मंद्री अबास अरागची ने साफ कह दिया है कि वो गुतियों के हर हमले का पूरा समर्थन आखरी दम तक करेंगे ख़ाद मुआइमत वहाद मुआइमत वहाद मुआइमत और हमे के शाराइक दर होज़े मुआइमत गरार मीगीरन ये असल तगए नपजीर हस्त و ما به این سیاست اصولی خودمون ادامه خواهیم داد قطعاً حمایت از مردم لبنان حمایت از مردم فلسطین مردم مظلوم فلسطین بخصوص در غز حمایت از مردم در یمن حمایت از مردم در هر جایی دیگر جهان اسلام بخصوص در حوض محور مقامن حماس اور حزبالله کے لڑاک جهان زمین کے ذریع زادہ حملے کر رہے ہیں तो वहीं हूथी विद्रोही سمندر کے راستے حملے کر رہے ہیں और यही वज़े है कि अमेरिका और ब्रिटिन ने मिलकर यمن में हूथी ठिकानों पर पिछले 3-4 मैने में कई दर्जन भयानक हवाई حملے किये हैं हूथी विद्रोहीों का आरोप है कि अमेरिका और ब्रिटिन ने मिलकर के यمن के खरीब 424 ठिकानों पर हवाई हमले किये हैं जिसमें कई दर्जन यمن के नागरिंग भी मारे गए हैं इस तरह का एक इसराइली हमला यمن में हूथी के ठिकानों पर हुआ था 20 जुलाई को इसराइल इसराइल ने 2000 किलोमेटर दूर यمن पर हमले किये उसने पूरे मिडल एस्ट में कोहरा मचा दिया यمن के हूथी विद्रोहियों ने 19 जुलाई को इसराइल के देल अवीव में फ्रोन से हमला किया था और उसका पदला नितन्याहू ने खुद अपनी आँखों के सामने लिया जिस वक्त इसराइल के फाइटर जेट F-35, F-16 यمن के होदेदा पर हमले कर रहे थे उसकी एक-एक लाइव तस्वीर नेतन्याहू लाइव देख रहे थे ज़रा देखिए यمن के होदेदा शहर में इसराइल के बहरम एर्थ स्ट्राइक से कैसी तबाही मची थी तस्वीर नंबर एक देखिए यمن के होदेदा पोर्ट को इसराइली वायू सेना ने पूरी तरह से तबाह और परबाद कर दिया था दावा किया गया था कि यمن के इसी पोर्ट पर इरान से होथी विद्रोहियों के लिए खातक हतियार, रोन और मिसाइले आती है जिनने इसराइली हमले में परबाद कर दिया गया अब तस्वीर नंबर दो को देखिए इसराइली वायू सेना के फट्स जेट्स ने होदेदा शहर में मवजूद एक बड़े पावर स्टेशन पर भयानक हमले किये थे पावर स्टेशन को मिसाइल और खातक बमों से पूरी तरह तबाह कर दिया गया था तस्वीर नंबर तीन देखिए जिसमे होदेदा शहर में मवजूद एक बड़े तेल डीपो पर जबर दस्ट हमला इसराइली सिना नकिया था इसराइल के हमले में तेल डीपो में भयानक अग लगी थी अग किलबते दो से तीन सो मिटर तकुर्टी हूई सावदी कि जसकती है मौके पर मौजूद सेकलो यमन के नागरी इस बेरहम हमले से हूई तबाही का वीडियो बनाते रहे מתחילת המלחמה, הבארתי שישראל תפגע בכל מי שהפגע בנו ולכן מוקדם יותר היום, כינסתי את הקבינט המדיני-ביטחוני ביקשתי ממנו שיתמוך בהחלטה שהבאתי לתקוף את יעדי החוטים בתימן הנמל שתקפנו איננו נמל תמים הוא שימש למטרות צבאיות, הוא שימש כנקודת תניסה לנשק קטלני שסופק לחוטים על ידי איראן यही वज़े है कि हूथी विद्रोही 20 जुलाई को यमन पर हुए इसराइली हमले का अब चुन चुन कर बदला ले रहे हैं और इसी लिए हूथियों ने ग्रीज के तेल टैंकर को धमाके से उड़ा दिया है और अब देखना होगा कि हूथी के हमलों को रोकने के लिए अमेरिका और इसराइल आखिर क्या करते हैं और चलिए अब खबर आपको भीलवाडा से देते हैं जोहां भगवान कृष्ण के जन्मोचसव यानि की जन्माश्मी के पर्व को लेकर भीलवाडा के मंदिरों में तैयारियां शुरू हो रहे हैं मंदिरों में सजावत के साथ ही विबन में जहांकियों के साथ कई भार में कायोजन भी किये जाएंगे यहां प्रशुद्य दूदादारी मंदिर में जन्माश्मी पर्व को लेकर तैयारिया शुरू करती गई है जिसमें मंदर के सजावत और जांकिया सजावत का कारे प्रारंब कर दिया गया इसके साथ ही जन्माष्टमी पर्व के दूसपरे दिन होने वाले मल्खंब को लेकर विभक्तों में काफि उध्णा है प्राची दूदाधारी मंदर में वरंदावन से आई कलाकार जहांकियों और पूलों से मंदर में आतर्शक सजावत करेंगा समद 1609 वसंद कंचमी की दिहार के इसकी इस्थापना हुए थी चार सो इगतर वर्स ठापुर जी को यहां पर भी राज़मान हुए है और निंबार्ग शंपरदाय का यह मंदिर है और चलिए फिलाल इस बुलिटर में बस इतना ही आगे आगे आप देखियों मारू राजिस्तान में तमाम बड़ी खबरे नमस्कार